Hello friends, study notes education में आपका स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में ग्रामीण विकास सब्जेक्ट का एमसीक्यू सीरीज का लास्ट है ग्यारहवां वीडियो लेकर आए हैं। इससे पहले दस वीडियो अपलोड हो चुके हैं, टॉपिक वाइज आपके एमसीक्यू कवर कर दिए गए हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। आज का टॉपिक हमारा रखा गया है ग्रामीण विकास में बैंकों की भूमिका। इससे भी तीन से चार प्रश्न एग्जाम में आते हैं, तो ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन चालू कर लीजिए ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त हो सके। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि एवं विकास बैंक, इसे नाबार्ड भी कहते हैं, इसकी स्थापना कब की गई थी? इसमें फर्स्ट ऑप्शन है 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी, दूसरा ऑप्शन है 1 जुलाई 2010, या तीसरा है 10 अगस्त 2015, या चौथा है 12 अगस्त 1980। इसका सही आंसर हो जाएगा 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को इसकी स्थापना की गई थी। नाबार्ड भी इसे कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, राष्ट्रीय कृषि एवं विकास बैंक नाबार्ड के मुख्यालय कहाँ रखा गया है? इसका मुख्यालय दिल्ली में है या मुंबई में है या चेन्नई या पंजाब में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मुंबई महाराष्ट्र में है। इसके नाबार्ड बैंक का इस, इसका मुख्यालय मुंबई या महाराष्ट्र में रखा गया है। इसके बाद नेक्स्ट तीसरा नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के अनुसार शिशु ऋण कितना दिया जाता है? इसमें शिशु ऋण पूछा हुआ है, तो इसमें पहला ऑप्शन है पचास हज़ार, दूसरा ऑप्शन है पाँच हज़ार, तीसरा है दस हज़ार, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पचास हज़ार। इसमें इस योजना के तहत शिशु ऋण पचास हज़ार रुपये दिए जाते हैं। अगर हम किशोर के लिए देख लें तो पचास हज़ार से पाँच लाख तक दिए जाते हैं और तरुण ऋण इसमें पाँच लाख से लेकर दस लाख तक दिए जाते हैं। आप इसे भी ध्यान रखेंगे। इसके बाद चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं, जनवरी 2022 के तहत छत्तीसगढ़ में प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत कितने खाते खोले गए हैं? इसमें फर्स्ट ऑप्शन है 40 करोड़, दूसरा ऑप्शन है 50 करोड़, तीसरा है 44 करोड़, या चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। इसका नेक्स्ट देख लेते हैं पांचवा क्वेश्चन, प्रथम पांच ग्रामीण विकास बैंकों की स्थापना किस वर्ष की गई है? इसमें पहला ऑप्शन है 1980, दूसरा है 1970, तीसरा है 1975, चौथा है 2000। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1975। 1975 में ही पांच प्रथम ग्रामीण विकास बैंकों की स्थापना की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट छठवां क्वेश्चन देख लेते हैं, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सा व्यावसायिक बैंक अपने को आवंटित जिले में से जिला शाख या ऋण योजना तैयार करता है? मतलब इस क्वेश्चन में यह बोला है कि व्यावसायिक बैंक कौन सी है जो आवंटित जिले में ऋण योजना तैयार करती है। इसमें पहला ऑप्शन है जिला सहकारी बैंक, दूसरा है अग्रणी या लीड बैंक, या तीसरा है भारतीय स्टेट बैंक या सेंट्रल बैंक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अग्रणी लीड बैंक। ये इसी के द्वारा ही इसमें ऋण योजना का तैयार किया जाता है आवंटित जिले में। इसके बाद सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं, भूमि विकास बैंक की स्थापना कब की गई थी? इसमें पहला ऑप्शन है 2000, दूसरा है 1900, तीसरा है उन्नीस सौ उनतीस, चौथा है 1910। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस में भूमि विकास बैंक की स्थापना की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, आठवां नंबर, प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत कब की गई थी? वीडियो में पहले भी बता दिया गया है, इस योजना का पूरा डिटेल में एमसीक्यू बताई गई है। अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। इसमें पहला ऑप्शन रखा गया है 2010, दूसरा रखा गया है 2012, तीसरा है 2014 या चौथा है 2016। के इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होना चाहिए इसको आपको कमेंट में बताना है। इस प्रकार से हम आठ क्वेश्चन इस टॉपिक से देख लिए, इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, आप इसे नोट कर लें। इस प्रकार से हमने ग्रामीण विकास के लिए पूरा टॉपिक वाइज एमसीक्यू कवर कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया गया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी होने वाले हैं, इसमें बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट किया गया है। इस वीडियो में इतना ही। यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।